तो दोस्तों, आज जून की 10 तारीख है और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे बहुत ही खूबसूरत से इस एक सक्कुलेंट पौधे क्रेसुला ओवाटा या jade plant के बारे में। मैंने ये जो आप पौधा देख रहे हैं, ये लास्ट ईयर कुछ मानसून के आसपास ग्रो किया था और आपके साथ उस समय वीडियो भी शेयर की थी इसको रिपॉटिंग की। ये पौधा मैं नर्सरी से कुछ सेवेंटी रुपीज़ में, सत्तर रुपये में लेकर आया था और ये बहुत छोटा सा एक प्लांट था। अब लगभग कह सकता हूँ कि इस पौधे को मेरे पास लाए हुए दस मंथ या एक साल के आसपास हो चुका है। और ये कहना गलत नहीं होगा कि पिछले 10 से 12 महीने में इस पौधे ने अपनी जो ग्रोथ है यहाँ पर आकर बहुत अच्छे से की है, बहुत तेज़ी से की है। इस प्लांट को मैं नर्सरी से लेकर आया था तो उस पॉट के अंदर, जिस पॉट में ये लगा हुआ प्लांट था, उसके अंदर कोई भी ड्रेनेज होल नहीं था, इसलिए इसकी जो आ, मिट्टी थी वो बहुत ज़्यादा हार्ड थी और उसके अंदर जो पानी था वो खड़ा रहता था। तो उस मिट्टी में से निकाल कर मैंने इस पौधे को इस तरह से देखिए, ये कुछ आठ इंच का गमला दिया था। तो ये जो सक्कुलेंट पौधे रहते हैं, इनको कोई बहुत बड़े पॉट की रिक्वायरमेंट नहीं रहती। जो भी आपका प्लांट का साइज़ दिखे आपको, उससे बस जस्ट थोड़ा सा बड़ा गमला आप इस पौधे को प्रोवाइड कीजिए, तो उससे ये जो प्लांट है ये अच्छे से ग्रोथ करता है। क्योंकि ये एक सक्कुलेंट पौधा है और इसकी लीव्स या स्टेम्स के अंदर जो मॉइस्चर है, जो पानी है, वो स्टोर रहता है, इसलिए अगर आप इन पौधों को ज़्यादा बड़ा गमला देंगे तो ओवर मॉइस्चर होल्ड करने की वजह से ये जो पौधे हैं कई बार रूट रॉट का शिकार हो जाते हैं। और आप बहुत बार नोटिस करेंगे आपके जो प्लांट की जो लीव्स रहती हैं, बहुत से केसेस में आप नोटिस करते हैं ऐसे टच करने पर वो जो लीव्स हैं कुछ एकदम से नीचे की तरफ गिरने लगती हैं और आपको समझ नहीं आता कि आपके पौधे में क्या हुआ है, क्योंकि प्लांट देखने में बहुत हेल्दी लगता है और बिल्कुल जो लीव्स हैं वो हेल्दी दिखाई देती हैं, लेकिन जैसे ही आप उस लीव को टच करते हैं वो एकदम से नीचे की तरफ गिर जाती है और कुछ ही दिन के अंदर सारी की सारी जो पत्ती हैं पौधा नीचे की तरफ गिरा देता है। इस चीज़ का जो एक बड़ा मेन रीज़न रहता है वो यही रहता है कि पौधे को ओवर मॉइस्चर या ओवर कह सकता हूँ कि मिट्टी के अंदर पानी हर समय खड़ा रहना, तो उससे क्या होता है कि जो पत्तियां हैं पौधे की वो ज़्यादा मॉइस्चर को अपने अंदर स्टोर कर लेती हैं और बहुत ज़्यादा हैवी होने की वजह से ज़्यादा इनका जो वेट है वो बढ़ जाता है। ज़्यादा हैवी होने की वजह से आप जैसे ही इस पत्ती को टच करेंगे वो नीचे की तरफ गिरने लगती है। तो वो रूट रॉट की स्टार्टिंग भी कह सकता हूँ, उस कंडीशन में पौधा जो है वो रूट रॉट की स्टार्टिंग कंडीशन में होता है। तो ऐसे पौधों को तुरंत आप चेक कीजिए, उनको उसी समय पर जो है वो फंजीसाइड का जो स्प्रे है उनकी रूट्स के अंदर दीजिए। अगर आप चाहते हैं कि आपका जो ये क्रेसुला ओवाटा या jade plant का जो पौधा है इसकी जो पत्तियां हैं वो शाइनी रहें, इसकी जो लीव्स हैं वो थिक रहें, अच्छी रहें और पौधा जल्दी से ग्रोथ करे, तेज़ी से ग्रोथ करे और बुशी ग्रोथ करे, तो इसके लिए जो ज़रूरी काम रहता है वो आपके साथ शेयर करता हूँ। आपको अपने पौधे को ऐसी जगह पर प्लेस करना जहाँ पर इसको सुबह की कम से कम तीन से चार घंटे की जो डायरेक्ट सनलाइट है वो मिलनी चाहिए। इससे जो भी एक्स्ट्रा मॉइस्चर या एक्स्ट्रा पानी गमले की मिट्टी में रहेगा वो जल्दी से सूखने लगेगा और पौधा जो है वो अच्छी ग्रोथ कर पाएगा। बहुत से कमेंट्स आते हैं क्या इन प्लांट्स को इंडोर प्लेस किया जा सकता है, तो ज़्यादा इंडोर या कम रोशनी वाली जगह पर प्लेस करने से ये जो पौधे हैं ये अच्छे से ग्रोथ नहीं कर पाते। इनकी जो ग्रोथ है वो बहुत स्लो रहती है और इनकी लीव्स पर आपको चमक दिखाई नहीं देगी। दूसरा, इनके जो लीव्स के कॉर्नर रहते हैं वो कुछ इस तरह से रेडिश कलर में रहते हैं। अगर आपके प्लांट की जो कॉर्नर है लीव्स के इस तरह से रेडिश कलर में नहीं है तो आप समझ जाइए आपके पौधे को जो सनलाइट की है वो कमी है। मिट्टी के अंदर जो मैंने इस पौधे की मिट्टी के लिए इस्तेमाल किया था वो इसके अंदर एक हिस्सा कोकोपीट, एक हिस्सा जो बजरी रहती है, जो सैंड रहती है, मोटी जो कंस्ट्रक्शन सैंड रहती है उसका एक हिस्सा वर्मी कंपोस्ट और एक हिस्सा सिंपल गार्डन सॉइल। तो इस तरह की मिट्टी के अंदर मैंने इस पौधे को ग्रो किया था। अगर आपके पास सैंड ना हो तो आप उसकी जगह पर जो परलाइट का है वो इस्तेमाल कीजिए। ज़्यादा घना या बुशी बनाने के लिए या इनकी स्टेम्स को थिक करने के लिए, मोटा करने के लिए आपको इन पौधों की कटिंग करनी होगी या इस तरह से इनकी जो ऊपर की साइड पे जो लीव्स निकल कर आती हैं इनको पिंच करना होगा, इनको तोड़ देना होगा। इससे जो पौधा है वो नीचे से ग्रोथ करेगा और आपकी जो प्लांट की स्टेम्स रहेंगी वो धीरे-धीरे मोटाई को लेने लगेंगी, वो थिक होने लगेंगी। प्रोपगेशन इन पौधों की कटिंग से की जाती है। तो इनकी देखिए इस तरह से जो कटिंग्स रहती हैं, कोई भी छोटी या बड़ी कटिंग्स, आप उनको रेतीली मिट्टी या सैंडी सॉइल में ग्रो कीजिए। दूसरा, इस तरह से इनकी जो प्रोपगेशन है वो लीफ से की जाती है। लीफ को बिल्कुल कॉर्नर से तोड़ना होता है, बिल्कुल जहाँ से ये लीफ निकलती है वहाँ से इसको तोड़कर बिल्कुल आप सिंपली मिट्टी के ऊपर प्लेस कर दीजिए, हल्का सा इसकी साइड को मिट्टी में दबा दीजिए और लगभग दो से तीन हफ्ते के रिजल्ट में आप नोटिस करेंगे इस तरह से जो प्लांट्स हैं वो नई और छोटी-छोटी जो ग्रोथ है वो करने लगेंगे। अगर फर्टिलाइज़र की बात करूं तो ज़्यादा ग्रीन लुक लेने के लिए इन पौधों की जो अच्छा फर्टिलाइज़र रहता है वो आयरन रिच फर्टिलाइज़र रहता है, ऐसा फर्टिलाइज़र जिसके अंदर हाई आयरन रहता है। तो इस तरह का फर्टिलाइज़र इन पौधों को बहुत पसंद रहता है। आयरन के तौर पर आप इनको कोई भी अच्छा जो माइक्रो न्यूट्रिएंट है वो फीड कर सकते हैं। जैसे मैंने पहले भी आपके साथ शेयर किया कि एग्रोमिन मैक्स का जो माइक्रो न्यूट्रिएंट रहता है उसके अंदर आयरन की जो क्वांटिटी है वो अच्छी रहती है, उससे ये पौधे अच्छे से ग्रोथ करते हैं। दूसरा, आप इन पौधों को इस तरह से एन पी के लिक्विड मंथली एक बार, महीने में एक बार एन पी के उन्नीस उन्नीस बीस बीस अठारह अठारह जो भी आपके पास हो तो दो ग्राम पर लीटर के अकॉर्डिंग डिसोल्व करके आप मंथली एक बार, महीने में एक बार इन पौधों को दीजिए।
और तीसरा जो फर्टिलाइज़र इन पौधों के लिए बहुत खास रहता है, ये आप मंथली या दो महीने में एक बार इस तरह से जो कॉफ़ी का पाउडर रहता है, इसको लगभग दो ग्राम के आसपास आप रूट्स के आसपास जो है वो स्प्रिंकल कर दीजिए, या फिर आप पानी में डिज़ोल्व करके भी इस तरह से इसको फीड कर सकते हैं। ये सॉइल को स्लाइटली जो है वो एसिडिक रखेगा, इसको हाई नाइट्रोजन देगा और बहुत से माइक्रो न्यूट्रिएंट्स देगा। तो इस तरह से आप इस पौधे की केयर कीजिए, आपको जो रिजल्ट है वो बहुत ही अच्छा मिलेगा। पानी हमेशा तभी दिया जाता है जब मिट्टी ऊपर से एक से दो इंच ड्राई दिखे, और मानसून सीजन में ज़्यादा ह्यूमिडिटी के समय पर इस पौधे को थोड़ा सा आप अंदर की साइड पर प्लेस कीजिए, उससे ये अच्छे से ग्रोथ करता रहेगा। दूसरा, मिनी जेड की तरह इस पौधे के ऊपर जो शॉवर करना वो सही नहीं रहता। मिनी जेड के पौधों को अगर आप शॉवर भी करेंगे तो वो अच्छे से ग्रोथ करेंगे, लेकिन ये जो पौधे हैं ये बहुत जल्दी फंगल इन्फेक्शन का शिकार हो जाते हैं, इसलिए इन पौधों की पत्तियों पर ज़्यादा मिस्टिंग करना या शॉवर करना वो सही नहीं रहता। इनकी पत्तियों को ड्राई रहने दीजिए। तो बस दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही। जल्द ही मिलते हैं ऐसे ही किसी एक और टॉपिक के साथ, किसी एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, happy gardening, take care.